नमस्ते बच्चों। पिछले क्लास में हमने क्या सीखा था? ट लिखना सीखा हमने, है ना? ये क्या है? ट। ट से क्या होता है बच्चों? ट से टमाटर, ठीक है? ट के बाद क्या होता है? ट के बाद ऐसे ठ। ठ से क्या होता है? ठ से ठठेरा, ठ से ठग, ठीक है? अब ट और ठ, इसके बाद क्या होता है? ट और ठ के बाद होता है, ये देखिए, इसे हम कहते हैं ड। क्या बोलते हैं इसे हम? ड। ड हम कैसे लिखेंगे बच्चों? ये देखिए, छोटा सा एक ऐसे लाइन लेंगे, ये सीधी रेखा है, और इसे हम जैसे ई हमने लिखना सीखा था वैसे ही बस इसको ऐसे ही करके हमें छोड़ देना है। ई में हम ऐसे घुमाते हैं, लेकिन इसमें इसमें हमें क्या करना है, बस ऐसे करके हमें छोड़ देना है। तो ये हो गया हमारा ड। तो इस तरह से आप बहुत आसानी से ड लिखना सीख गए होंगे, है ना? देखिए, ये देखिए कितनी आसानी से मैं लिख पा रही हूँ ड। ये देखिए, आप इसे देखिए और देखकर मेरे साथ अभ्यास कीजिए अपने नोटबुक में, ठीक है? ड से क्या होता है बच्चों, आपको पता है? ड से होता क्या है? ड से डमरू, ड से ड्रम। डमरू आपने देखा है? डमरू कैसा होता है? मुझे तो अच्छे से आता नहीं है, फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि डमरू कैसा होता है देखने में। शायद ऐसा होता हो। ये देखिए, ये मैं एक छोटा सा ड्रॉ कर रही हूँ आप लोगों के लिए। पता नहीं आप लोग मुझसे अच्छा ड्रॉ कर पाएंगे। देखकर अपने नोटबुक में देखिएगा, उसमें डमरू दिया गया होगा, है ना? इस तरह से, इस तरह से होता है ना डमरू? हाँ, इसी तरह का होता है डमरू। तो ड से क्या होता है बच्चों? ड से डमरू। ड से क्या होता है? डमरू। तो कैसे हम लिखेंगे ड? आपको भूलना नहीं है कैसे लिखना है, बहुत आसान है, ऐसे और ऐसे हो गया ड, ठीक है। आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से लिखने आ गया होगा और इसका आप अच्छे से, खूब अच्छे से, खूब सुंदर लिखावट में आप इसको लिखिएगा, ठीक है बच्चों। अगले क्लास में हम फिर मिलेंगे। Thank you.